Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे class 8 के हिंदी विषय का worksheet नंबर 29। ये अकबरी लोटा चैप्टर से worksheet लिया गया है और इस चैप्टर को हम लोग पीछे भी पढ़ चुके हैं। अब आगे की कहानी को जानेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद बेल आइकन का बटन भी दबा लें ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं। पहले की बात ये है कि लाला झाऊलाल अपने घर की बातों से परेशान रहते हैं और छत पर जब वो पानी पी रहे होते हैं तो उनके हाथ से लोटा फिसलकर नीचे गिरता है और वह एक अंग्रेज के पैरों पर गिरता है, जिससे अंग्रेज गुस्सा होकर उनके घर में घुसता है और उसके साथ ही बहुत सारी भीड़ भी आती है। लेकिन तभी उस भीड़ से बिलवासी मिश्र भी आते हैं जो कि अंग्रेज से बीच बचाव करते हैं और सबको बाहर निकाल देते हैं। और फिर जो लोटा अंग्रेज के पैरों पर गिरा होता है उसको वो अकबरी लोटा बताकर खरीदने की बात करते हैं, जिससे अंग्रेज बढ़ चढ़कर खरीदने में मशगूल है। और उसी बीच जहांगीरी अंडे की बात आती है। तो चलिए देखते हैं जहांगीरी अंडा क्या है। हाँ, जहांगीरी अंडा मेजर डगलस ने समझ रखा था कि हिंदुस्तान से वे ही अच्छी चीज़ें ले जा सकते हैं। एक अंग्रेज थे मेजर डगलस और वह हिंदुस्तान से पुरानी चीज़ें कलेक्ट करने का, एकत्र करने का शौक रखते थे और बहुत सारी पुरानी चीज़ें खरीद कर ले जाते थे। तो इस अंग्रेज़ ने कहा कि मेजर डगलस समझते हैं कि वही पुरानी चीज़ रखते हैं, अब मैं भी अकबरी लोटा खरीद कर ले जाऊंगा। आप जानते होंगे कि एक कबूतर ने, अब वहाँ जहांगीरी अंडे की कहानी आ रही है, इस कहानी को आप ध्यान से सुनिए। आप जानते होंगे कि एक कबूतर ने नूर जहां से जहांगीर का प्रेम कराया था। जहांगीर के पूछने पर कि मेरा एक कबूतर तुमने कैसे उड़ जाने दिया, नूरजहां ने उसके दूसरे कबूतर को उड़ाकर बताया ऐसे। उसके इस भोलेपन पर जहांगीर दिलो जान से न्यौछावर हो गया। उसी क्षण से उसने अपने को नूरजहां के हाथ कर दिया। कबूतर का एहसान वह नहीं भूला। उसके एक अंडे को बड़े जतन से रख छोड़ा। एक बिल्लोर की हांडी में उसके सामने टंगा रहता था। बाद में वही अंडा जहांगीरी अंडा के नाम से प्रसिद्ध हुआ। उसी को मेजर डगलस ने पार साल, पार साल का मतलब पिछले साल, दिल्ली में एक मुसलमान सज्जन से तीन सौ रुपये में खरीदा। मतलब वह अंडा नूरजहां की निशानी था और उसे जहांगीर ने बहुत ही जतन से संभाल के रखा था, जिसे कि मेजर डगलस ने किसी मुसलमान से पार साल मतलब पिछले साल वो अंडा खरीदा। अब आप सोच सकते हैं कि कोई अंडा इतने दिन भला रहता है, मतलब उनको भी किसी मुसलमान ने बुर्बक बनाया, मूर्ख बनाया, और आज ये भी मूर्ख बनने वाले थे अकबरी लोटा खरीद कर। यह बात बिलवासी जी ने पूछा। हाँ, पर अब मेरे आगे दुन की नहीं ले सकते वो। मेरा अकबरी लोटा उनके जहांगीरी अंडे से भी एक पुश्त पुराना है। अब यह अंग्रेज अकबरी लोटा लेकर, अकबरी लोटा क्या लाला झाऊलाल का लोटा खरीद कर मन ही मन इतरा रहा है और कह रहा है कि मेरा लोटा लाला झाऊलाल से एक पुश्त पुराना है, मतलब ये तो जहांगीरी अंडा है तो ये अकबरी लोटा है, मतलब जहांगीर अकबर का बेटा था। इस रिश्ते से आपका लोटा उस अंडे का बाप हुआ, बिलवासी मिश्र ने कहा। साहब ने लाला झाऊलाल को पाँच सौ रुपये देकर अपनी राह ली। लाला झाऊलाल का चेहरा इस समय देखते बनता था, मतलब कि उन्होंने पाँच सौ रुपया दिया और अपनी रास्ते पकड़ लिए। जान पड़ता था कि मुंह पर छह दिन की बढ़ी हुई दाढ़ी का एक एक बाल मारे प्रसन्नता के लहरा रहा है, मतलब उनके मुख प्रसन्न हो गए पाँच सौ रुपये पाकर उस बेकार से लोटे से। उन्होंने पूछा, बिलवासी जी मेरे लिए ढाई सौ रुपया घर से लेकर आए, पर आपके पास तो थे नहीं। लाला झाऊलाल ने बिलवासी जी से पूछा कि आप घर से ढाई सौ रुपया लेकर आए, लेकिन आपके पास तो रुपए थे नहीं, फिर आप कहाँ से लाए? इस भेद को मेरे सिवाय मेरा ईश्वर ही जानता है, आप उसी से पूछ लीजिए, मैं नहीं बताऊंगा, बिलवासी जी ने कहा। पर आप चले कहाँ, अभी मुझे आपसे काम है दो घंटे तक, लाला झाऊलाल ने कहा। तो फिर बिलवासी जी ने कहा, दो घंटे तक? हाँ और क्या, अभी मैं आपकी पीठ ठोक कर शाबाशी दूंगा, एक घंटा इसमें लगेगा, फिर गले लगाकर धन्यवाद दूंगा, एक घंटा इसमें भी लग जाएगा, ऐसा झाऊलाल ने कहा। तो फिर बिलवासी जी ने कहा, अच्छा पहले पाँच सौ रुपये गिन कर सहेज लीजिए। तो उन्होंने कहा कि पहले आप ये पाँच सौ रुपये तो गिन कर सहेज लीजिए, बाद में आप हमें धन्यवाद देते रहिएगा। रुपया अगर अपना हो तो उसे सहेजना एक ऐसा सुखद मनमोहक कार्य है कि मनुष्य उस समय सहज में ही तन्मयता प्राप्त कर लेता है, मतलब अपने रुपयों की खुशी कुछ ज़्यादा ही होती है। लाला झाऊलाल ने अपने कार्य समाप्त करके ऊपर देखा, पर बिलवासी जी इस बीच अंतर्धान हो गए। उस दिन रात्रि में बिलवासी जी देर तक बिलवासी जी को देर तक नींद नहीं आई। वे चादर लपेटे चारपाई पर पड़े रहे। एक बजे वे उठे। धीरे धीरे अपनी सोई हुई पत्नी के गले से उन्होंने सोने की वह सिकड़ी निकाला जिसमें एक ताली बंधी हुई थी। ताली मतलब चाबी। फिर उसके कमरे में जाकर उस ताली से संदूक खोला जिसमें ढाई सौ के नोट ज्यों के त्यों रखकर उन्होंने बंद कर दिया। फिर दबे पांव लौटकर ताली को उन्होंने पूर्ववत अपनी पत्नी के गले में डाल दिया। इसके बाद उन्होंने हंसकर अंगड़ाई ली और दूसरे दिन सुबह आठ बजे तक चैन की नींद सोए। तो ये कहानी थी बिलवासी जी के पैसा एकत्र करने की। उन्होंने वो पैसा अपने घर के संदूक से चोरी किया था, मतलब कि वो पैसा उनका नहीं था, चोरी किया हुआ था। लेकिन जब लोटे से बात बन गई तो बिलवासी मिश्र भी खुश हो गए और इधर लाला झाऊलाल को भी पाँच सौ रुपये मिल गए। उनको तो ढाई सौ की ही व्यवस्था करनी थी। वो महीने में सौ रुपये उनकी किराए से आती थी जिससे उनका महीना चलता था। मतलब कि पाँच महीनों तक की कमाई उनको बेकार से लोटे से मिल गई। और इस तरह से झाऊलाल भी खुश हो गए और बिलवासी मिश्र का पैसा बच गया। इस वजह से बिलवासी मिश्र भी खुश हो गए। अब यहाँ कुछ प्रश्न है, जैसे अंग्रेज ने जहांगीरी अंडे की क्या कहानी सुनाई, बिलवासी जी ने ढाई सौ रुपयों का प्रबंध कहाँ से किया था, अनुमान लगाकर लिखिए। और लाला झाऊलाल यदि अपनी पत्नी के लिए ढाई सौ रुपयों का प्रबंध न कर पाते तो क्या होता, कल्पना कर लिखिए। उसके बाद गतिविधि है कि बिलवासी जी ने लाला झाऊलाल की सहायता कर मित्रता निभाई। क्या आपने कभी अपने मित्र की मित्रता कर मित्र की सहायता कर मित्रता निभाई है, लिखिए। तो चलिए अब इन प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। प्रश्न एक है, अंग्रेज ने जहांगीरी, यहाँ जहांगीरी होगा, जहांगीरी अंडे की क्या कहानी सुनाई? तो उसका उत्तर है, अंग्रेज ने जहांगीरी अंडे के बारे में बताया कि जहांगीर और नूरजहां को जिस कबूतर ने मिलाया था उसी का अंडा था वह, जिसे डगलस साहब ने तीन सौ रुपये देकर खरीदा था। उसके बाद प्रश्न दो है, बिलवासी जी ने ढाई सौ रुपयों का प्रबंध कहाँ से किया था, अनुमान लगाकर लिखिए। तो इसका उत्तर है, बिलवासी जी ने ढाई सौ रुपयों का प्रबंध अपने पत्नी के बक्से से चुरा कर किया था। और फिर प्रश्न तीन है, लाला झाऊलाल यदि अपनी पत्नी के लिए ढाई सौ रुपयों का प्रबंध ना कर पाते तो क्या होता, कल्पना कर लिखिए। तो इसका उत्तर है, लाला झाऊलाल यदि ढाई सौ रुपयों का प्रबंध न कर पाते तो वह अपनी पत्नी की नज़र में गिर जाते और उनकी घोर बेइज्जती होती। यहाँ बेइज्जती इस तरह होगी।
उसके बाद प्रश्न चार है, ये गतिविधि है। बिलवासी जी ने लाला झाऊलाल की सहायता कर मित्रता निभाई। क्या आपने कभी अपने मित्र की सहायता कर मित्रता निभाई है? लिखिए। इसका उत्तर है हाँ, मैंने ए अपने मित्र के साथ मित्रता निभाई है। एक बार उसकी तबीयत खराब होने पर मैंने उसे अपने नोट्स दिए, साथ ही उसके लिए दवाइयाँ भी लाकर दी। तो बच्चों ये थी आपकी हिंदी की worksheet worksheet नंबर 29। और अब ये सारी worksheet के जो प्रश्न आ रहे हैं इनको आप ध्यान से पढ़िए, क्योंकि परीक्षा में इसी इन्हीं प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न आएगा। और हमारे चैनल पर सारे worksheet टाइम टू टाइम आपको मिलते रहेंगे। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you.